हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका Paradise Educator चैनल में। हम हैं वो जो देते हैं आपको कंटेंट दैट मैटर्स। आज की वीडियो में हम आपके लिए टॉपिक लेके आए हैं प्राइमरी एंड Secondary Energy. समझेंगे कि इसमें Primary Energy क्या होता है, Secondary Energy क्या होता है, साथ ही साथ कुछ और एक दो पॉइंट्स देखेंगे जिसको मैं भी आगे एक्सप्लेन कर रहा हूँ। आउटकम ऑफ दिस लेक्चर, इस लेक्चर से हमें क्या सीखने को मिलेगा। सबसे पहले एनर्जी क्या होती है हम उसको सीखेंगे। एनर्जी के ऊपर मैं पहले एक वीडियो बना चुका हूं जिसका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। अगर आप समझना चाहें एनर्जी को बहुत डीप में तो आप उस वीडियो को देख सकते हो। फिर हम समझेंगे Primary Energy, Secondary Energy और कुछ major primary and secondary energy sources के बारे में। एनर्जी का इसमें मैं एक ब्रीफ इंट्रोडक्शन दूंगा, बहुत डीप में नहीं बताऊंगा, ठीक है। और अगर आपको डीप में एनर्जी को समझना है तो आप हमारी दूसरी वीडियो देख सकते हो जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है। चलिए आज की वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले हम समझेंगे कि एनर्जी क्या होती है। तो अगर हम एनर्जी के बारे में बात करें तो energy is the ability of doing work, जो उसकी डेफिनेशन है उसी से एनर्जी बहुत अच्छे से समझ में आ जाती है। Energy is defined as the ability of doing work. सीधी सी बात। अब ये स्टेटमेंट ये कह रहा है कि एबिलिटी ऑफ डूइंग वर्क, कार्य करने की क्षमता को ही हम ऊर्जा कहते हैं। मतलब इससे कंक्लूजन ये निकल के आया कि जितना भी हम वर्क करेंगे उतनी एनर्जी कंज्यूम होगी, उतनी एनर्जी यूटिलाइज होगी। इसको समझने का एक बहुत अच्छा एग्जाम्पल ये है कि आप अपनी बॉडी को एज्यूम करिए। आपकी बॉडी अगर कोई वर्क कर रही है तो जितना ज़्यादा वो वर्क करती है उतनी ही एनर्जी लूज होती है, उतनी एनर्जी कंज्यूम करती है आपकी बॉडी, ठीक है। तो ये तो थी एनर्जी की एक ब्रीफ इंट्रोडक्शन कि एनर्जी क्या होती है। और अगर हम एनर्जी का कैटेगराइजेशन करें कि एनर्जी कितनी तरीके की है, तो वैसे तो एनर्जी बहुत तरीके की है, जैसे कि काइनेटिक एनर्जी, ठीक, और है आपकी पोटेंशियल एनर्जी, और है आपकी हीट एनर्जी, एटसेट्रा एटसेट्रा, ठीक है। और अगर इसका कैटेगराइजेशन करें तो हमें मिलती है Primary Energy और हमें मिलती है Secondary Energy, ठीक। एक सेकंड रुकिएगा, लाइन कहाँ से आ गई। चलिए, ठीक है, और अगर हम इसका कैटेगराइजेशन करें तो हमें मिलेगी रिन्यूएबल एनर्जी और नॉन रिन्यूएबल एनर्जी। और फर्दर क्लासिफिकेशन करने पे हमें मिलेगा कॉमर्शियल एनर्जी और नॉन कॉमर्शियल एनर्जी। ठीक है, तो ये कुछ क्लासिफिकेशन ऑफ एनर्जी था जो मैंने आपको बताया। हीट एनर्जी या थर्मल एनर्जी के ऊपर मैं पहले अपनी वीडियो दे चुका हूं, वो भी आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक मिल जाएगा, आप उसे भी देख सकते हो। काइनेटिक एनर्जी और पोटेंशियल एनर्जी पे वीडियो आने वाली है। आज हम समझने वाले हैं Primary Energy क्या होती है और Secondary Energy क्या होती है, तो इसको तो अभी हम समझ लेंगे। रिन्यूएबल एनर्जी और नॉन रिन्यूएबल एनर्जी का वीडियो मैं भी पहले बना चुका हूं, उसका भी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वरना उसका लिंक आपको ऊपर आई बटन में मिल जाएगा, तो आप इसको जरूर से देख लीजिएगा, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। कमर्शियल एनर्जी और नॉन कमर्शियल एनर्जी पर मैंने अभी वीडियो नहीं बनाया है, इसका वीडियो जल्द आने वाला है आपके लिए, तो उसके लिए आपको थोड़ा वेट करना पड़ेगा। तो चलिए अब समझते हैं Primary Energy और Secondary Energy को कि ये क्या होती हैं दोनों। सबसे पहले अगर हम Primary Energy की बात करें तो Primary Energy, जो Primary Energy से नाम से ही आपको पता चल रहा है, जो सबसे पहले आपको एनर्जी मिली वो Primary Energy है। अब सबसे पहले एनर्जी कहाँ से मिलती है? अर्थ से मिलती है। ठीक है, अर्थ की कुछ, जैसे अर्थ से कौन कौन सी एनर्जी मिलेगी, जैसे आपको नेचुरल गैस ये अर्थ से मिलती है, इसे आपको बनाने की, आर्टिफिशियल सिंथेसिस करने की इसमें ज़रूरत नहीं पड़ती है नेचुरल गैस में। और कौन सी Primary Energy है, जैसे कि कोल, ये भी हमें ज़मीन से मिलता है। ठीक है, तो इसको भी आपको प्रोड्यूस करने, प्रोड्यूस तो किया जाता है, कोल प्रोड्यूस किया जा सकता है, लेकिन कोल एक Primary Energy भी है। ठीक है, मतलब आपको अर्थ की क्रस्ट, अर्थ की जो सरफेस के नीचे वाला जो पोर्शन है वहां से ये मिलता है। और क्या हमें Primary Energy में हम कह सकते हैं, जैसे कि आ, एक सेकेंड, और हम कह सकते हैं कि पेट्रोलियम कह सकते हैं, पेट्रोलियम को हम Primary Energy में इंक्लूड कर सकते हैं। और क्या इंक्लूड कर सकते हैं, जैसे हम बायोमास को इंक्लूड कर सकते हैं Primary Energy में। तो ये कुछ Primary Energy है। आपको पता चल गया होगा Primary Energy क्या है। Primary energy are those energy which are not synthetically made, they are derived और ऑब्टेन्ड फ्रॉम नेचर। ठीक है, तो अगर मैं इसकी डेफिनेशन की बात करूं, यहां लिखता हूं मैं, primary energy is that which is obtained और extracted from nature. ठीक है, वो एनर्जी जो हमें नेचर से मिले उसे हम Primary Energy कहते हैं। तो आपको Primary Energy का फंडा इतना क्लियर हो गया। ठीक है, और भी आप एग्जांपल यहाँ पे इंक्लूड कर सकते हो Primary Energy में, जैसे कि न्यूक्लियर एनर्जी, जैसे कि हाइड्रोलिक एनर्जी, है ना। तो जैसे hydraulic energy in the sense energy that is possessed by water is known as hydraulic energy. ठीक है, तो इस तरीके से geothermal energy, geothermal energy is what? Geothermal energy is the energy that we get from uh, below the earth surface. The, uh, the energy that uh, we get from the earth surface is geothermal energy. Geo means earth and thermal means heat. So the heat that we are getting from earth surface is geothermal energy. ठीक है, तो आपको इतना समझ आ गया कि Primary Energy क्या होती है। अब चलिए समझते हैं कि Secondary Energy क्या होती है। Secondary Energy पर चलते हैं हम लोग। अगर हम Secondary Energy की बात करें तो ये वो एनर्जी होती हैं जो आर्टिफिशियली बनाई जाती हैं या फिर हम Primary Energy को कन्वर्ट कर देते हैं Secondary Energy में, तब हमें ये प्रोड्यूस होती है। तो हम इसकी डेफिनेशन में ये लिख सकते हैं कि energy which are produced after conversion of primary energy. हमें ये एनर्जी Primary Energy को कन्वर्ट करने के बाद मिलती है। मतलब हम Primary Energy को कन्वर्ट करते हैं, अगर किसी और एनर्जी को हमें चाहिए फॉर्म करना है तो हमें Secondary Energy मिलती है। ठीक है, अभी हम जब मेजर सोर्सेज ऑफ एनर्जी की बात करेंगे तब मैं आपको बताऊंगा कि कन्वर्जन कैसे होता है, कौन कौन से प्रोसेस इंक्लूड होते हैं कन्वर्जन में, कि हमें Primary Energy से Secondary Energy मिल जाती है। ठीक है, तो ये तो सही Secondary Energy. अगर इसके एग्जाम्पल की हम बात करें तो एग्जाम्पल के अंदर कोल भी आ जाता है क्योंकि ये भी आर्टिफिशियली प्रोड्यूस हो सकता है। और अगर हम बात करें तो Secondary Energy है हमारी जैसे CNG, compressed natural gas, liquefied petroleum gas, ठीक है, पेट्रोल, डीजल। तो ये जितनी भी एनर्जी आपको दिख रही है जो मैंने अभी लिखी है, ये सारी होती हैं सेकेंडरी, Secondary Energy, ठीक है। और भी बहुत सारे एग्जाम्पल हैं, आप अगर नेट पे सर्च करोगे तो आपको तमाम मिल जाएंगे, ठीक है। तो ये Secondary Energy थी। अब अगर इनके सोर्सेज की बात करें, सब major sources of primary and secondary energy, तो वो क्या हो सकते हैं। लेकिन उससे पहले अगर हम डिफरेंस पता करें प्राइमरी और Secondary Energy का, तो हमें ये पता चलेगा कि जो Primary Energy है, Primary Energy और Secondary Energy के बीच में अगर हम डिफरेंस बताएं तो देखिए, सबसे पहला डिफरेंस तो यही कि ये एक्सट्रैक्टेड फ्रॉम नेचर, ठीक, और ये they are made from primary energy, they are developed from primary energy, ठीक है। और क्या इसमें डिफरेंस हो सकता है कि आ, अगर हम और डिफरेंस की बात करें तो एग्जाम्पल हो सकते हैं डिफरेंस में। Example coal, petroleum, natural gas, ठीक है। इसके एग्जाम्पल क्या हो सकते हैं? इसके एग्जाम्पल हो सकते हैं सीएनजी, एलपीजी, है ना। और, और क्या हो सकता है? और हो सकता है आपका पेट्रोल, मैंने अभी बताया, डीजल। तो ऐसे बहुत से हैं, ठीक है ना, तमाम हैं, आपको नेट पे मिल जाएंगे। तो ये तो थे डिफरेंस प्राइमरी और Secondary Energy में, ठीक है। और अगर हम ये बात करें कि और क्या डिफरेंस हो सकते हैं, तो ये होती हैं डायरेक्ट फॉर्म ऑफ एनर्जी, ये होते हैं इनडायरेक्ट, सॉरी ये होती हैं आपकी इनडायरेक्ट फॉर्म ऑफ एनर्जी, ठीक है। और ये होते हैं आपके डायरेक्ट फॉर्म ऑफ एनर्जी, इनडायरेक्ट फॉर्म और डायरेक्ट फॉर्म से समझना मतलब समझना ये है कि जैसे ही आपने, जैसे प्राइमरी एनर्जी को हम अर्थ से निकालते हैं, नेचर से हमें मिलती है, तो नेचर से ये इस फॉर्म में मिलती है कि हम डायरेक्टली इनका यूज़ नहीं कर सकते। हमें पहले इन पे कुछ प्रोसेस करने पड़ते हैं, इनको प्योर बनाना पड़ता है, इनमें जो डर्ट है, इनमें जो गेंज है, है ना, उन सबको दूर करना पड़ता है, उसके बाद हम जाके यूज़ कर पाते हैं प्राइमरी एनर्जी को। बहुत सारे प्रोसेस हैं ऐसे, एक तरीके से प्योरीफाई करना पड़ता है हमें, फिर उसके बाद ही हम यूज़ कर पाते हैं, इसलिए इन्हें डायरेक्ट फॉर्म ऑफ एनर्जी कहा गया है। और Secondary Energy क्या है, क्योंकि ये प्राइमरी एनर्जी से ही कन्वर्ट होकर मिलती हैं, इसलिए इन्हें डायरेक्ट एनर्जी कहा गया है। आप इसे डायरेक्टली कन्वर्जन के बाद यूज़ कर सकते हो, इनका कुछ, इनमें कुछ भी आपको प्यूरिफिकेशन या और भी कोई प्रोसेस नहीं करने पड़ते, ठीक है। जिस प्रोसेस को करने के बाद ये मिल रही हैं उसके बाद ही आप इनका यूज़ कर सकते हो। जैसे एलपीजी और सीएनजी, आप इनको यूज़ कर सकते हो। एक बार एलपीजी बन गई तो आप यूज़ करने लग जाओगे, सीएनजी बन गई यूज़, यूज़ करने लग जाओगे, पेट्रोल फॉर्म हो गया, पेट्रोल का डेवलपमेंट हो गया, पेट्रोल आप यूज़ करने लग जाओगे। लेकिन कोल, कोल अब अर्थ से मिला है, तो जब तक कोल का प्यूरिफिकेशन नहीं होगा तब तक आप कोल नहीं यूज कर सकते, इसीलिए इन्हें इनडायरेक्ट फॉर्म ऑफ एनर्जी कहा गया है और इसे डायरेक्ट फॉर्म ऑफ एनर्जी कहा गया है। तो यहाँ आई होप कि आपको समझ में आ गया होगा प्राइमरी और Secondary Energy में डिफरेंस क्या है। अब चलते हैं आगे। अब अगर हम समझें major primary and secondary sources को, ठीक है, एनर्जी सोर्सेस को, तो आपको देख रहा, दिख रहा होगा ये जो ऊपर आपको एक रो दिख रही है, ये है कैटेगरी की रो, जिसमें सबसे पहले आपको सोर्स दिख रहा होगा, एक्सट्रैक्शन मेथड दिख रहे होंगे कि इन सोर्स को एक्सट्रैक्ट करने के लिए क्या मेथड होते हैं। फिर उसमें जब आपको सोर्स मिल जाता है तो जो प्रोसेसिंग होती है, जो प्यूरिफिकेशन होता है, वो यहाँ पर आपको दिख जाएगा। उसके बाद प्राइमरी एनर्जी मिलती है और फिर प्राइमरी एनर्जी पे फर्दर प्रोसेस करने के बाद हमें Secondary Energy मिल जाती है। तो जैसे अगर सबसे पहले हम कोल की बात करें तो आपको दिख रहा होगा कोल जो है हम एक्सट्रैक्ट कहाँ से होता है, ओपन और डीप माइंस, जो हमारी खदानें होती हैं, हमें कोल वहाँ से मिलता है। बहुत नीचे गहरी गहरी खदानें खोदनी पड़ती हैं अर्थ सरफेस पे, तब हमें कोल मिलता है, ठीक है। और कोल को हम यूटिलाइज कर पाएँ, यूज कर पाएँ, उससे पहले उस पर हमें कुछ प्रोसेस करने पड़ते हैं। उस प्रोसेस का नाम है प्रिपरेशन प्रोसेस, ठीक है, प्रिपरेशन कहते हैं उसको, प्रिपरेशन ऑफ कोल। तो हमें कोल मिल जाता है यूज करने लायक। देखो यहाँ पे आपको लिखा हुआ यूजेबल कोल, ये आपको दिख रहा है ना, ये यूज करने लायक कोल है जिसे हम प्राइमरी एनर्जी के नीचे इंक्लूड कर रहे हैं, ठीक है, क्योंकि हमें ये नेचर से मिला है, ठीक। और अगर प्रिपरेशन करने के बाद हम प्योरिफिकेशन करते हैं तो हमें कोक मिलता है, ठीक है। Coke is also a primary energy, ये भी एक जो है ब्लैक कलर का एक सॉलिड या लिक्विड मटेरियल होता है, इसको भी हम प्राइमरी एनर्जी के अंदर इंक्लूड करते हैं। अब देखिए जब हम कोल, दो चीज़ें हमें मिल गई कोल से, एक हमें मिल गई प्राइमरी एनर्जी कोल के फॉर्म में और दूसरी हमें मिल गई हमें कोक के फॉर्म में, ठीक है। इनका फर्दर अगर हम कुछ और आगे प्रोसेस करें इन पर तो हमें Secondary Energy मिलती है, जैसे कि स्टीम मिलती है और थर्मल एनर्जी मिलती है। स्टीम कैसे मिलेगी? अगर आप कोक, कोल या कोक को बर्न कर रहे हो, जला रहे हो, तो उससे हीट प्रोड्यूस होगी। अगर उस, और अगर उस हीट का आपने यूटिलाइज किया वाटर को स्टीम बनाने के लिए, भाप बनाने के लिए पानी को, तो हमें भाप मिल गई। भाप एक तरीके की Secondary Energy है। वहीं अगर आपने क्योंकि कोल या कोक को जलाया तो जो आपको हीट मिलेगी वो कहलाएगी थर्मल एनर्जी, ठीक है ना। अब दूसरी देखिए, ये तो चलिए आपको कोल मेरे ख्याल से समझ में आ गया होगा। दूसरी है हाइड्रो। हाइड्रो का मतलब है वाटर, ठीक है। अब वाटर को हम डायरेक्ट यूज करते हैं पावर स्टेशंस में इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस करने के लिए, ठीक है। तो Primary Energy तो खुद वाटर हो गया, और Secondary Energy की बात करें तो वो हो गई इलेक्ट्रिसिटी, समझ गए होंगे आप। अगर हम न्यूक्लियर की बात करें तो nuclear is a source, uranium, plutonium, iridium, they are nuclear materials. Electro, what, what we say in chemistry, they are reactive materials. Hmm. And uh, uh, the extraction process of uh, nuclear material is mining. Through mining we get uranium, through mining we get iridium, through mining we get uh, plutonium, and after uh, we get plutonium, uranium, iridium from mining process, then we uh, further move to the process which is known as enrichment, where we improve or purifies the uh, material that we got after mining, that is plutonium, uranium, and then we get plutonium and iridium or uranium in the form of primary energy. Then further this primary energy is used in power stations and thus we get electricity as a secondary energy. So I hope कि आपको ये भी समझ में आ गया होगा। अगला जो है वो है हमारी नेचुरल गैस। अगर नेचुरल गैस की बात करें तो गैस वेल कहाँ से निकाला जाता है नेचुरल गैस को? गैस वेल, ये भी मतलब एक तरीके से माइनिंग जैसा ही है, लेकिन इसमें माइनिंग में आपको एक सॉलिड मटेरियल मिल रहा है अर्थ के सरफेस से, तो हम माइनिंग कह दे रहे हैं उस प्रोसेस, उस जगह को। और क्योंकि हमें गैस निकालनी है तो इसको गैस वेल कहा जा रहा है, ठीक है। ये भी अर्थ के नीचे ही डीप होल करने से हमें मिलती हैं, ठीक। तो natural gas are extracted from gas wells and then They are treated. The process is known as treatment process. Through treatment, the natural gas are purified and thus we get primary energy in the form of natural gas. You can see that under the primary energy section there is written natural gas. So natural gas is a primary energy that we get after treatment process. Okay, so I hope you understand. And from further natural gas we produce LPG and CNG and butane, pentane, methane. So I hope you can understand what I am trying to uh, make you understand. So this was natural gas. Uh, other thing is the petroleum. We get petroleum from uh, oil well. The place from where petroleum is extracted is known as oil well. And after uh, the petroleum is extracted, we further move to cracking and refining process. Cracking, and after cracking and refining process, uh, we get primary energy in the form of LPG, petrol, uh, diesel or fuel oils or petrochemicals. These are primary source of energy. And if we use these primary source of energy to vaporize water, then we get steam, which will be considered as a secondary source of energy. ठीक है, तो I hope कि आपको समझ में आ गया होगा मेजर और प्राइमरी सोर्सेज ऑफ एनर्जी, जिसमें आपको क्लियर हो गया कि कौन सी प्राइमरी सोर्स ऑफ एनर्जी है और कौन सी सेकेंडरी सोर्स ऑफ एनर्जी है। ठीक है, और समझने अगर आप इसका स्क्रीनशॉट ले लो तो आपको पता चल जाएगा इस सेक्शन के अंदर जितनी भी चीज़ें लिखी हुई हैं वो प्राइमरी सोर्स ऑफ एनर्जी है और इस सेक्शन के अंदर जो भी लिखा हुआ है वो सेकेंडरी सोर्स ऑफ एनर्जी है। तो ये थी प्राइमरी और सेकेंडरी सोर्स के बीच में डिफरेंस, उनका इंट्रोडक्शन कि क्या होते हैं वो, उनके बीच में डिफरेंस क्या है, सोर्स कौन कौन से होते हैं प्राइमरी एनर्जी के और सेकेंडरी एनर्जी के। तो ये थी हमारी आज की वीडियो। I hope कि आपको समझ में आ गया होगा जो मैंने आपको समझाने की कोशिश की है। अगर आपको कोई प्रॉब्लम हो, कुछ ना समझ में आया हो तो आप कमेंट करके मुझसे पूछ सकते हो या आप मुझे इंस्टाग्राम पे मैसेज कर सकते हो, जिसका लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। ठीक है, अगली वीडियो मैं जल्दी लेकर आऊँगा कमर्शियल और नॉन कमर्शियल एनर्जी के ऊपर। बस एक रिक्वेस्ट थी आपसे कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, जिससे कि 1000 सब्सक्राइबर्स की लिमिट जल्दी क्रॉस हो जाए और हम लाइव स्ट्रीम के लिए तैयार हो जाएं, जिससे मैं आपको लाइव में पढ़ा सकूं। ठीक है, तो अगली वीडियो जल्द आएगी, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।